असलाम लिक्म स्टुडियंट्स अज आप इनमेरिकल 6.9 से काम स्टार्ट करने है तो देखिए calculate the power of a pump which can lift 200 kg of water through a height of 6 meter in 10 seconds ठीक है इसमें आपने क्या find करना है power find करनी है जबके आपके पास given क्या है mass given है यहां पर ठीक है height given है और time given है power का formula लिखेंगे w by t ठीक है w by t लेके यहां पर देखिए w equals to fs होता है आपने fs by t लिख लिख लिया f equals to w equals to mg ठीक है तो f की जगा आपने mg लिख लिख लिया और s distance के बजाए आपके पास height given है तो s को replace करेंगे height से by time as it is फिर values put करेंगे और multiplication division के पाद आपके पास power cancer 1200 watt आज़ ठीक है इसके बाद next देखिए 6.10 an electric motor of one horsepower is used to run water pump इसमें क्या है कि एक electric motor है वो उसकी कितनी पावर है one horsepower है इन्ही फोर जनी 746 watt है ठीक है one horsepower का मतलब क्या है 746 watt वो power juice करती है और water को pump करती है the water pump takes 10 minutes to fill an overhead time ठीक है तो water pump यहाँ पर time कितना गिवन है 10 minutes से इसको आप second में convert करेंगे the tank has a capacity of 800 liters ठीक है यहाँ पर tank की कितनी capacity है यानि यहाँ पर जो capacity यह volume की फाम है 800 liters आपके पास actual में volume गिवन है and height is 15 meter find the actual word done by electric motor to fill the tank आपने दो चीज़े find करनी है एक आपने word done find करना है और उसके बाद दूसरा आपने क्या find करना efficiency ठीक है तो यहाँ जहां भी question में efficiency है आपने percentage efficiency तक जरूर find करना होगा ठीक है और दो चीज़ें और भी गिवन है आपके पास question में एक है density of water that is 1000 kg per meter cube और दूसरी चीज़ मैस of 1 liter भी गिवन है 1 kg यह दो चीज़ें आपके पास given है ठीक है इसका solution देखते हैं density of water को आपने रो से शोगिए that is 1000 and mass of 1 liter of water को आपने mass M से शोगिया power को P से 1 horsepower है इसको आपने watt में convert कर दिया ठीक है और time 10 minutes है minutes के जगा आपने 60 seconds लिख लिए ठीक है तो 600 seconds आ गया आपके पास time seconds में आ ठीक है इसके बाद high given है 15 meter capacity of tank आपने capacity of tank of volume से शोगिए that is 800 liters ठीक है और दो चीज़े find करनी है work और efficiency तो first देखिए work आप power के formula से find करेंगे यहां पे P is equals to W by T लेकिए here पे word and that is W एक side पर रख लेंगे T दूसरे side पर जाके क्या हो जागा power से multiply यह पावर से T multiply हो जागे values put करेंगे आपके पास actual word and four four seven six hundred dollars है ठीक है अच्छा अब यह जो मैंने input लिखता है और total input energy in case of efficiency यह input आपको efficiency की farm efficiency में काम आएगा यह जो वर्क है आपका as input efficiency में use होगा ठीक है सेकंड चीज़ आपने efficiency find करनी है इसमें देखें आपको बता है कि यहां पर row यह density जो होता है वह mass per unit volume होता है ठीक है density को आपने row से show किया row क्या होता है mass by volume होता है यह density का formula यह आप chapter 7 में detail से पढ़ेंगी ठीक है अच्छे यहां पर अगर हम mass की value find करना चाहें तो जो volume है वह divide हो रहा है mass से ठीक है तो दूसरे साइट पर volume जाकर row से यह density से multiply हो जाएगा यह अगले step में आप देख सकते हैं ठीक है यहां पर अगर हम mass को साइट पर रखें तो हमारे पास density multiply volume आता है ठीक है density की जगह आपने 1000 लिख लिया volume आपके पास question में given था 800 लिटर ठीक है आपने 1000 इसी तरह लिखा 800 आपने इसी तरह लिखा और लिटर यह आपको यहां पर याद होना चाहिए निए टार्म को साइट ना यहां अम Schr डीक होरे तौन की पावरास गया द होता है दोनों अब्यां इसमें कैंसिन हुगए आपके पास 800 kg यह मैस बच गया ठीक है अब देखें आउट पूट में भी आपने वर्ड और फाइंड करना है वर्ड न का फार्मुले लगाना है डिबू इकल्स टू एम जी एच ठीक है यहां पर देखें यहां पर आउट पूट में आपने पोटेंशल एनर्जी का पूट करने वाटर को स्टोर किया तो जो फोर्ड वाटर उसके अंदर कौन सी अनर्जी होती है पूटेंशल एनर्जी होती है इस वर्ड जिस आपने देखें व्ड इकल्स टू एंजी एस लिखा फिर वैलू स्ट करनी 120,000 जोल आपके पास आउट पूट आप पूट अब Efficiency का फार्मूला भी आपने पड़ा हैं, यह होता है, आउट पूट बटा Input, Output की वैल्यू आपने पूट कर दी, जो के भी आपके पास है, इनपूट आपके पास ये वल, ये आपके पास जो Input है, ये Efficiency case में इस World Damn को आप Input की इकुल रखेंगे, तो यह आपने दोनों को आप करेंगे कि यहां पर देखिये हैँ दोनों को डुवाइड करने से आपके पास यहां आता है अब % educationbelt करने के लिए कि जी को उसको ऑफिशिंट से मल्टिपया करेंगे तो आपके पास बेदेब अपिशिंट से आज है ओकी क्लास यह आज आज आपके दोड मैरिकल्स हैं आपने इन दोने मैरिकल्स को अच्छे तरीके से समझ कर अपने नीज कॉपी पे एदा हूँ और लिख लेना है ओके क्लास आपके चैप्टर सेक्स एंड हो गया है अलाहाफिज